नमस्कार आदाब, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। नक्सलियों के खिलाफ अभियान जारी रहेगा, कहना है मुख्यमंत्री भूपेश बघेल का। फ़्रेंच रिपोर्ट में दावा, रफ़ाल डील में भारतीय बिचौलियों को मिले थे साढ़े आठ करोड़ के तोहफे। हमारी तीसरी खबर गुवाहाटी से, मतदाताओं को मत चोरी होने की आशंका। हमारी चौथी और आखिरी खबर कोरोना अपडेट, देश में फिर से रिकॉर्ड एक लाख तीन हजार पाँच सौ अंठावन नए मामले, एक्टिव केस साढ़े सात लाख के करीब पहुंचे। छत्तीसगढ़ के बस्तर क्षेत्र में नक्सली हमले में 22 जवानों के शहीद होने की घटना पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा कि जवानों का मनोबल ऊंचा है तथा नक्सलियों के खिलाफ कार्रवाई जारी रहेगी। इस बीच गृह मंत्री अमित शाह आज बस्तर दौरे पर हैं। मुख्यमंत्री बघेल ने इस घटना के पीछे सूचना तंत्र के असफल होने से इनकार किया और कहा, यह पुलिस शिविर पर हमला नहीं है, हम उस क्षेत्र में नक्सल विरोधी अभियान में थे। जबकि कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने इस घटना पर गहरी नाराजगी जाहिर करते हुए कहा, अगर खुफिया नाकामी नहीं थी तो फिर 1.1 के अनुपात में मौत का मतलब यह है कि इस अभियान की योजना को खराब ढंग से तैयार किया गया था तथा अयोग्यता पूर्वक इसका क्रियान्वयन किया गया। भारत फ्रांस के बीच हुए रफाल लड़ाकू विमान सौदे में एक बार फिर से भ्रष्टाचार के आरोप सामने आ रहे हैं। फ्रांस के एक पब्लिकेशन ने दावा किया है कि रफाल बनाने वाली फ्रांसीसी कंपनी Dassault को भारत में एक बिचौलिए को एक मिलियन यूरो बतौर गिफ्ट देने पड़े थे। फ्रांसीसी मीडिया के इस खुलासे के बाद एक बार फिर दोनों देशों में राफेल की डील को लेकर सवाल खड़े होने लगे हैं। फ्रांस के पब्लिकेशन मीडिया पार्ट ने अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया है कि 2016 में जब भारत फ्रांस के बीच रफाल लड़ाकू विमान को लेकर समझौता हुआ, उसके बाद Dassault ने भारत में एक बिचौलियों को ये राशि दी थी। साल 2017 में Dassault ग्रुप के अकाउंट से पाँच लाख आठ हज़ार नौ सौ पच्चीस यूरो गिफ्ट टू क्लाइंट्स के तौर पर ट्रांसफर हुए थे। इस बात का खुलासा तब हुआ जब फ्रांस की एंटी करप्शन एजेंसी एएफए ने Dassault के खातों को ऑडिट किया। मीडिया पार्ट की रिपोर्ट के मुताबिक खुलासा होने पर Dassault ने सफाई में कहा था कि इन पैसों का इस्तेमाल रफाल के लड़ाकू विमान के 50 बड़े मॉडल बनाने में हुआ था, लेकिन ऐसा कोई मॉडल बने ही नहीं थे। असम विधानसभा चुनाव के मद्देनजर वरिष्ठ पत्रकार भाषा सिंह ने न्यूज़ क्लिक टीम के साथ चुनाव प्रचार थमने के बाद गुवाहाटी में मतदाताओं से बातचीत की। आइए देखते हैं यह ग्राउंड रिपोर्ट।
चुनाव में अभी पूरा बराबर चल रहा है, लेकिन मुद्दा क्या है, हिंदू मुस्लिम कर रहा है वो इसलिए थोड़ा दिक्कत है। और जो हाल हुआ है लॉकडाउन का पहले से, पहले हम लोग सोचा था पंद्रह साल कांग्रेस ने सरकार किया तो आदमी का हाल खराब हो गया, लूट लिया ऐसा बोला, बीजेपी आ गया बोला ठीक कर लेगा सब कुछ ठीक हो जाएगा, इसीलिए वो सरकार आया, आदमी को मतदान किया, वोट दिया, तो बीजेपी सरकार आ गया, आके महंगाई बढ़ गया, पेट्रोल का दाम जितना था सेवेंटी फोर से सिक्सटी फाइव ऐसा था, अभी आ गया हंड्रेड का सामना सामने।
कैब जो असम में जो का आ रहा है ना, का सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल, उसका अगेंस्ट वोट किया, महंगाई के अगेंस्ट वोट किया।
राजीव गांधी अकॉर्ड है वो 71 कट ऑफ रखता है कि उससे पहले जो लोग आए हैं उनको वो भारतीय नागरिक मानेंगे, और जो नागरिकता संशोधन कानून है वो मानता है कि 2014। तो इसको लेके उस समय आक्रोश था। और इस समय हम गुवाहाटी में हैं, गुवाहाटी में पाँच लोगों की मौत हुई थी पुलिस फायरिंग में, और उस समय तो बहुत ही संवेदनशील था। तो क्या विपक्ष इसे मुद्दा नहीं बना पाया या लोगों का गुस्सा कम हो गया?
एक तो ये हुआ है कि ये जो जो लोग आंदोलन में शामिल थे या जो नेतृत्व करते थे, उसमें एक एक हिस्सा था यहाँ के कलाकारों का, यहाँ के रंगकर्मी, यहाँ के गायक, यहाँ के कलाकार, ये सारे लोग आंदोलन में थे, सड़क पर उतर आए थे। लेकिन बाद में ये देखा गया कि वो लोग धीरे धीरे शांत हो गए और कोरोना की वजह से जो लगभग एक साल तक सब कुछ ठप रहा, लोग डिस्कनेक्ट हो गए उस मुद्दे के साथ। और जो संगठन, और उसके बाद क्या हुआ कि आंदोलन के दौरान जो लोग सक्रिय थे उन्होंने राजनीतिक दल बना लिया, दो राजनीतिक दल बन गए। तो इससे लोगों को ये लगा कि अच्छा ये भी लगता है कि ये माने राजनीतिक दल के लिए क्यों।
आप अखिल गोगोई की बात कर रहे हैं।
अखिल गोगोई ही नहीं, असम में दो राजनीतिक दल बने हैं, असम जातीय परिषद और रायजोर दल। रायजोर दल का नेतृत्व अखिल गोगोई करते हैं और असम जातीय परिषद का नेतृत्व लुरिन ज्योति गोगोई करते हैं, जो आसू के पूर्व अध्यक्ष थे। अखिल गोगोई जेल में है, वो लोगों से कनेक्ट नहीं हो पा रहे हैं।
और ये सारा असम में तुल गए थे, हर गाड़ी आ जाएगा ना आपको पैसा देना पड़ेगा दो सौ तीन सौ हज़ार। वो मतलब पहले बहुत अच्छा था, पुराना दिन हम लोग का बहुत अच्छा था, अभी छोड़ दिया हम, फिर पुराना वाला चाहिए हमको, कांग्रेस पुराना चाहिए, बहुत अच्छा था, सब लोग खा रहा था अच्छे से।
पुराना ठीक था, बहुत सही था, आदमी सब बोल रहा है अभी।
अभी तो मार रहा है ना, अभी अदानी अदानी को खिला रहा है। हम लोग का एयरपोर्ट पहला मुख्यमंत्री लोकप्रिय गोपीनाथ बोरदोलोई का नाम में था, वो भी दे दिया अदानी को, अभी ट्रेन दे रहा है इधर का।
जो चुनावी वादे थे उनको पूरा नहीं कर पाए। तो अब वो सिर्फ सोचते हैं कि वही हिंदू मुसलमान का फार्मूला आजमा कर जैसे हर जगह जीतते रहे हैं, हम यहाँ भी जीत जाएंगे। लेकिन जो असमिया समाज है आपको समझना पड़ेगा कि वो सांप्रदायिकता यहाँ पर नहीं रही है, अतीत में भी नहीं रही है। इसको ध्रुवीकरण करके आप बांट नहीं सकते हैं।
लेकिन बहुत बड़े नरसंहार हुए हैं, बहुत बड़े कम्युनल राइट्स तो होते रहे हैं असम में।
नर, नरसंहार जो हुआ था अतीत में, जो नेल्ली का हुआ था, वह भी आप देखेंगे तो उसके उसके पीछे कहीं न कहीं दक्षिणपंथी लोगों का हाथ रहा है, जिन्होंने एक डर पैदा किया कि ये जो लोग आए हैं ये ये यहाँ के लोगों को अल्पसंख्यक बना देंगे, उनको उत्तेजित किया।
नल्ली। हम्म।
तो असम आंदोलन के समय वह हुआ था। लेकिन आप बाद में देखें, ऐसे अतीत में देखें तो यहाँ पर जो समाज है बहुत ही उदार समाज है। यहाँ पर शंकर देव भी थे तो अजान फकीर भी थे। तो सांप्रदायिकता के आधार पर इस समाज को बांटना मुश्किल है।
एक्चुअली मैडम देखो हम लोग तो ऐसे पॉलिटिक्स में नहीं है दुकानदारी है ऐसे तो हमारा वोट तो डालता है।
नहीं नहीं, आप वोट डालते हैं नहीं डालते हैं? क्या नाम है आपका?
क्योंकि हमारा एक आदमी है वो बोलेगा।
नहीं नहीं, हम खाली चाहते हैं कि वोट डालते हैं नहीं डालते आप।
हम ओए कलाम
आपकी तो बहुत सुंदर सी दुकान है।
इधर ना सुन ना।
क्या लगता है महंगाई या नौकरी कोई मुद्दा है?
लेकिन महंगा तो सब चीज़ का हुआ है महंगा कोई चीज़ का कम नहीं हुआ है।
पहले ऐसा था नहीं, मोदी जी जिस दिन से आया उस दिन से सामान का कितना रेट बढ़ गया, सब सामान का रेट बढ़ गया। ये एक सौ ग्राम मीठा तेल का अभी आपका बीस रुपया हो गया, सौ ग्राम मीठा तेल हम अभी लाया आपको दिखाता है, ये देखिए सौ ग्राम मीठा तेल बीस रुपया हो गया। पहले तो ऐसा नहीं था। तो अच्छा दिन आएगा, काहे का अच्छा दिन? अच्छा दिन से तो ज़्यादा अच्छा था पहले का, हमारा बुरा दिन अच्छा था। तो ये मोदी खाली हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम इसी में राजनीति उसको अटका दिया बस।
एक तरफ भारतीय जनता पार्टी है जो ये कह रही है कि असमिया सभ्यता की रक्षा का सवाल उठ खड़ा हुआ है, और दूसरी ओर बदरुद्दीन अजमल हैं जो ये कह रहे हैं कि अल्पसंख्यकों की सुरक्षा का सवाल है और भाजपा को यहाँ से हटाना है। ये दो बड़े नारे लग रहे हैं।
अभी सबसे ज़्यादा क्या मुश्किल रही पाँच साल छः साल में, क्या मुश्किल सबसे ज़्यादा? अच्छा।
मुश्किल वाला दौर तो सबसे ये लॉकडाउन ही गया है हम लोग को, मिडिल क्लास वाला लोग के लिए। हाँ, फिर भी हम लोग का जो मालिक है थोड़ा बहुत देख के हम लोग को चलाया है, ऐसा बात नहीं है, लेकिन ये लॉकडाउन को लेकर बहुत परेशानी हुआ। फिर सुन के भी अभी और डर डर ही लग रहा है, हाँ जी क्या होगा।
महंगाई क्यों नहीं मुद्दा बनती?
नहीं, महंगाई तो है ना मुद्दा, आप किसी से पूछिए तो महंगाई के बारे में बोलेगा ही।
नहीं, लेकिन वो वोट देंगे, वोट तो हिंदू मुसलमान पे दे देते हैं।
और हाँ, अब जातिवाद वाला जातिवाद वाला अपना करते हैं, आप उनको क्या कहा जाए, हम तो कहते हैं कि जातिवाद वाला कोई नहीं होना चाहिए।
कितना नुकसान हुआ लॉकडाउन?
नुकसान में हम लोग को बोलेगा आ, बोलेगा तो फिफ्टी परसेंट तो देगा एकदम नहीं है हम लोग को। फिफ्टी परसेंट आगे जो बिजनेस था उसका फिफ्टी परसेंट नहीं है अभी, इतना इतना ख़राब हो गया है। हम लोग का पहला तो दो दो स्टाफ था दुकान में, अभी एक स्टाफ हम लोग रखना मुश्किल हो गया, चलाना मुश्किल हो गया।
पहले तो बोला था चीज़ का दाम कमती होगा। अभी क्या चीज़ का दाम कमती हुआ? जैसे हम लोग का रोड चाहिए, रोड ठीक होना चाहिए पहले। हम लोग का गांव का तरफ आदमी है, हम गांव का रोड अभी भी एक ठो भी ठीक नहीं है आसाम में। ऐसा हाल है, रोड में जाने नहीं सकता है, ऐसा हाल है, अभी भी ऐसा है।
अभी भी ऐसा ही है।
हम सोचा था कांग्रेस सरकार बीजेपी आ गया, बीजेपी होने से ठीक होगा, लेकिन वो बीजेपी में ऐसे हो गया। रोड तो अभी तक कुछ ठीक नहीं हुआ है।
आप क्या काम करते हैं?
मैं तो फूट फाट में थो, थोड़ा सा छोटा ऐसे कारोबार करता हूँ, वही करके घर चला रहा है। बाल बच्चा पढ़ता है, मेरा बड़ा, बड़ा लड़का हायर सेकेंडरी फर्स्ट ईयर दे रहा है अभी, इस बार दिया। उसको पढ़ाने के लिए बहुत मतलब परेशानी हो रहा है, पैसा नहीं हो रहा है। उसको पढ़ाने के लिए कितना मेहनत कर रहा है। तो हम लोग कमाने नहीं सकते हैं, बच्चा कैसे पढ़ाएगा? और मोदी बोलता है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, अरे कमाएगा तब ना बेटी को पढ़ाएगा, कमाई नहीं रहेगा तो पढ़ाएगा किससे पढ़ाएगा, खाएगा कहाँ से, पढ़ाएगा कहाँ से?
हम लोग प्राइवेट जॉब, कोई होटल में काम करता है, कोई छोटा फुटपाथ में दुकान बेचता है। अभी आदमी नहीं है, सुबह से रुकता है, बहानी नहीं हो रहा है, खाने का घर में दो और अपना खर्चा कुछ नहीं निकल रहा है।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज सोमवार यानी 5 अप्रैल को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के अब तक के रिकॉर्ड एक लाख तीन हजार पाँच सौ अंठावन नए मामले दर्ज किए गए हैं और 478 मरीजों की मौत हुई है। इससे पहले सबसे ज्यादा यानी सत्तानवे हजार आठ सौ चौरानवे नए मामले 17 सितंबर 2020 को दर्ज किए गए थे। देश के सभी राज्यों में कोरोना बहुत तेजी से फैल रहा है, जिनमें 8 राज्यों में तो हालात बेकाबू होते जा रहे हैं। महाराष्ट्र में आज फिर से सबसे ज्यादा यानी सत्तावन हजार चौहत्तर नए मामले दर्ज किए गए और 222 मरीजों की मौत हुई। छत्तीसगढ़ में 5,250 मामले दर्ज किए गए, कर्नाटक में 4,553 मामले, उत्तर प्रदेश में 4,136 मामले, दिल्ली में 4,033 मामले, तमिलनाडु में 3,581 मामले, मध्य प्रदेश में 3,178 मामले और पंजाब में 3,006 नए मामले दर्ज किए गए। हालांकि इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित बावन हजार आठ सौ सैंतालीस मरीजों को ठीक किया गया है, लेकिन एक्टिव मामलों की संख्या में 50,233 मामलों की और बढ़ोतरी हुई है। आज के Daily Round-up में बस इतना ही। NewsClick के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।